हम बात कर जोगी हैं आफ सभी के बीच पैतिस वर्षिय सिंगर, कंप्यूजर, प्रोड्यूसर और सॉंग अरेंजर आदित्य पुरुवाल के बारे में जिनके निधन के बाद इस वक्त फिल्म इंडस्ट्री सब्मे में है इस सभ्मे से निकलना बहुत कथिन है लंबा वक्त लगेगा इस सभ्मे से निकलने में आज हम आपको बता दे अधित्य पुरुवाल की अंतिम इक्षा आखरी इक्षा यही थी कि वो अपने मा का सेवा करे अपनी मा का सेवा करे उन्होंने तमाम प्रोजेक्ट्स बनाए थे और तमाम प्रोजेक्ट्स को लेकर वो तैयारिया भी कर रहे थे। गाना बनाना, गाना कंपोज करना यही उनकी शती की पोश्ट देखे जरा अंधेरे में बैठ कर कैसे वो गाना कंपोज करते थे। और बीच में ही उनकी बिमारी, किड्नी इंफेक्शन बढ़ने की वजह से बिमारी इसका दर बढ़ी कि उन्हें आईसियो में भरती होना पड़ा। आदित्य पोडवाल की हालत ऐसी हो गए कि वो फिर अपने गाने के सलसले को छोड़, खुद को अकेला छोड़, तनहा रहे गए, बहुत अधूरी रहे गए। जी हाँ, आदित्य पोडवाल ने आखरी बार 31 मई की तारीख को एक पोश्ट शेयर किया था, जिसमें वो बहुत ज़ादा खुश नजर आए थे, वो और लाइफ सेशन के लिए हैं, ऐसे लाइफ सेशन के अलावा, अपनी जर्ली से अपनी मा को बहुत ज़ादा जाहित की थी, इसके अलावा वो कुछ गाने थे, जिसकी प्रिप्रेशन कर रहे थे, लेकिन अफसोर्स जिंदगी ने ऐसे वक्त बदला कि वो हमेशा के लिए हम सबसे दूर चले गए, आपको बताना शाहेंगे कि ये वोश्ट उस वक्त की है, जब काफी जादा वो बिज किए गैसी सिंगर है जिनोंने एक सर बढ़कर एक गानों को अपनी अबाज दी, भक्ती गानों में उनकी हमेशा तारीफ होती थी, जीनी की उनकी इकछा यही थी आखरी, आखरी इकछा यही थी कि वो अपनी बेहन, अपनी मा के सामने रहे, और उनकी देखभाल करें, उनक अधित्यमिक्षा बेहर दर्द भरी थी अधित्यपोर्वाल की अधित्यपोर्वाल आखरी समय तक अपनी मा की इक्षा पूरी करना चाहते थे हर तरह से वो अपनी मा को सुख देना चाहते थे यही थी अधित्यपोर्वाल की इक्षा जो की नहीं हो सकी पूरा क्योंकि किरनी फेल होने के बाद बिते शनिवार कुन करने धन हो गया और वो हमेशा के लिए चल बसे लेकिन ये आपको बताना शाहेंगे कि अदित्य पोडवाल बहुत जादा अपनी मा के दल के करीब थे अनुराधा आज अपनी बेटे के निधन के बाद अगर तूट गई है तो इसके पीशे कारण है बेटे की अधुरी वाहिशे जो की अपनी मा के साथ जेने की ताउमर थी और वो पूरा नहीं हो सका